बच्चों, हम पढ़ रहे थे क्लास 11 के लिए रसायन विज्ञान और सातवां चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे थे। दो पार्ट आप पढ़ चुके हैं, तीसरे भाग में आज हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी भाई, साम्यावस्था स्थिरांक की गणना हम यहाँ पे करेंगे। जो साम्यावस्था स्थिरांक केसी जो आया था उसकी गणना किस प्रकार से की जाएगी, एक समीकरण लेंगे, एक अभिक्रिया लेंगे, उसके आधार पर हम यहाँ पे बातों को थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो आइए बात करते हैं यहाँ पे साम्यावस्था साम्यावस्था स्थिरांक केपी और केसी की गणना कैसे करेंगे। यदि मैं बात करता हूँ यहाँ पे केसी की, तो केसी क्या होता है मेरे भाई, सांद्रता साम्यावस्था स्थिरांक। सी का मतलब कंसंट्रेशन, पी का मतलब प्रेशर, या फिर बोल सकते हैं आप इसको क्या, आंशिक दाब साम्य स्थिरांक। ठीक है, दोनों चीजें यहाँ पे याद करेंगे। ठीक है, ज्यादा महत्वपूर्ण कौन सा है, ज्यादा महत्वपूर्ण केसी है, क्योंकि केसी समझ में आ गया तो केपी वैसे ही आ जाएगा। ठीक है, तो हम बात करते हैं, मान लीजिए समांगी उत्क्रमणीय अभिक्रिया की हम बात कर रहे हैं, तो आप बोलेंगे सर अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया नहीं ले सकते क्या? तो आपने यदि पहला भाग देखा होगा तो आपको पता चल गया होगा कि सर केपी और केसी के जो मान है वो अनुत्क्रमणीय के लिए नहीं निकाल सकते, उसके लिए क्या होना चाहिए, उत्क्रमणीय होना चाहिए। ठीक है, तो देखो भाई मैंने क्या लिया, ए और बी के एन वन और एन टू मोल लिए, बना क्या, सी और डी बना, सी के कितने मोल एम वन और डी के कितने बने यहाँ पे एम टू मोल यहाँ पे बने, है ना। यानी क्रियाकारक की बात करें तो क्रियाकारक तो एन वन एन टू और क्रियाफल एम वन एम टू, ये क्या है, नंबर ऑफ मोल्स हैं, है ना, ये नंबर ऑफ मोल्स हैं। ऊपर वाला किसका है, रिएक्टेंट का है, नीचे वाला किसका है भाई मेरे, प्रोडक्ट का है। क्लियर है इतनी बात? चलो जी, अब यदि मैं यहाँ पे एल एम ए लगाना चाहता हूँ, जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे अभिक्रिया क्या थी हमारी, अभिक्रिया थी A plus B greater gives you C plus D. तो आप बोलेंगे सर इनके मोल भी लिख देंगे तो कितना मज़ा आएगा। तो आप देखेंगे सर एन वन इसके थे, एन टू इसके थे, एम वन इसके थे, एम टू इसके मोल थे। अच्छा, एल एम ए जब आप लगाते हैं तो उस टाइम पे क्या करते हैं, तो आप बोलेंगे सर एल एम ए जब भी लगाया जाता है तो फॉरवर्ड के लिए, है ना, ये ऐसे भी कर लो, इसको इसको ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है। चलो जी, तो यदि हम बात करते हैं एल एम ए फॉरवर्ड के लिए लगाना चाहूँ तो फॉरवर्ड के लिए कैसे लगाऊंगा, तो आप बोलेंगे सर आर एफ फॉरवर्ड समानुपाती होगा किसके भैया, क्रियाकारक क्या है इसके लिए, ए और बी है, तो ए और बी कर देंगे, ऊपर मोल चिपका देंगे एन वन और एन टू। ठीक है, तो आप बोलेंगे सर यहाँ से यदि हम कौन यहाँ से यदि हम समानुपाती का चिन्ह हटाना चाहें तो एक कांस्टेंट लगा दो, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारा वाला के वन। <coughs> उसके बाद में ए की पावर कितना हो जाएगा, एन वन हो जाएगा, और बी का सक्रिय द्रव्यमान उसकी पावर एन टू हो जाएगा। उसी प्रकार से आर एफ सीधा निकाल दूँ अब तो, है ना, के टू लिख देता हूँ। और यहाँ पे अब आर एफ के लिए आर एफ यदि हम निकालते हैं ऐसे तो उसके लिए क्रियाकारक क्या हो जाएगा, सी और डी, तो सी और डी पावर कितनी कर देंगे, एम वन, पावर कितनी कर देंगे, एम टू यहाँ पे कर देंगे। अच्छा, अब आप एक बात थोड़ा सा ध्यान से समझना, अच्छा ये बैकवर्ड है ना, इसको बैकवर्ड लिखो, आर बी बैकवर्ड है। अच्छा, अब आप एक बात ध्यान से समझो, मैंने आपको एक बात बताई थी कि जब भी साम्यावस्था होती है उस समय क्या होता है, आर एफ जो होता है वो आर बी के बराबर हो जाता है। तो मैं क्या करूँगा, जो आर एफ की जो वैल्यू थी ये वाली है ना, ये वाली जो वैल्यू है उसको मैं बराबर कर दूंगा इस वाली वैल्यू के, है ना। अब यहाँ से आर एफ की वैल्यू जैसे ही आपने बराबर की आर, आर बी के, तो यहाँ पे देखना ए की पावर एन वन, बी की पावर एन टू, सी की पावर एम वन, डी की पावर एम टू। अब यहाँ से क्या करो, के वन और के टू को आप अलग जगह पे लिख लो। कैसे, के टू यदि इसके नीचे आएगा के वन के, तो क्या बनेगा, ये के वन अपॉन के टू बनेगा, और इधर ए और बी वाली जो चीज़ है वो इसके नीचे आएगी, तो ये क्या बन जाएगा, सी की पावर एम वन वैसा का वैसा, डी की पावर एम टू वैसा का वैसा, ए की पावर एन वन और बी की पावर एन टू यहाँ पे ही आ जाएगा। अब बातों को थोड़ा ध्यान से समझना, जो यहाँ पे के वन अपॉन के टू अपन ने निकाला है ना, उसी को मैं क्या नाम दे रहा हूँ यहाँ पे, के सी। क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे, के सी, यानी कि के वन अपॉन के टू का जो रेशियो है वही क्या कहलाएगा अपना के सी, ठीक है। तो अग्र अभिक्रिया के लिए के वन और पश्च अभिक्रिया के लिए के टू का जो अनुपात है वही क्या कहलाएगा हमारा साम्यावस्था स्थिरांक, सांद्रता साम्यावस्था स्थिरांक, सांद्रता साम्यावस्था याद रखना, सांद्रता के लिए लिखा रहे हैं तो के सी, है ना। अच्छा, अब ध्यान से समझो, इसका मतलब ये हमने क्या कर दिया, ये तो हमने लिखा यहाँ पे कौन सा वाला साइड, तो आप बोलेंगे सर ये तो राइट हैंड साइड लिखा है, ये अभिक्रिया जो थी ए बी वाली, ए प्लस बी वाली जो अभिक्रिया थी जो सी प्लस डी में चेंज हो रही थी, तो राइट हैंड साइड है, ये लेफ्ट हैंड साइड है, तो लेफ्ट वाला ऊपर लिखा है और राइट वाला मैंने नीचे लिखा है। याद करने की ट्रिक है नॉर्मल, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। अच्छा आगे देखो, मान लीजिए कभी प्रश्न इस तरह से एग्जाम में आ जाता है कि two A plus three B gives you three C plus two D, ये लिखा हुआ है। इसके लिए मुझे क्या निकालना है, सांद्रता साम्यावस्था स्थिरांक ज्ञात करना है। तो मैं क्या करूंगा, सीधा सीधा क्या कर सकता हूँ, के सी पता है मुझे, के सी बराबर दायां बटे बायां करना है, दाएं में कौन है, तो आप बोलेंगे सर सी है, अच्छा डी है, ये लो जी, अच्छा बाएं में क्या है, तो आप बोलेंगे सर ए है और क्या है, बी है। अब देखो, अब आप क्या करोगे, इन पे इनके मोल भी लिख दोगे, तीन मोल हैं, दो मोल हैं, ए के कितने हैं, दो हैं, और बी के कितने हैं, तीन हैं। तो ये आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, यदि हमें साम्यावस्था स्थिरांक यहाँ पे याद करना है तो, ठीक है। चलो जी अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मान लीजिए ये क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, इस क्वेश्चन को करने का तरीका क्या रहेगा, वापस से आपको क्या निकालना है यहाँ पे, तो बोल रहा है कि twice N H three gives you N two plus three H two के लिए अग्र अभिक्रिया के लिए वेग नियतांक की इकाई की मुझे याद करनी है। तो अग्र अभिक्रिया के लिए हम बात करते हैं, ऐसे चल रहे हैं ऐसे, है ना, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ध्यान से समझो, यदि मैं अग्र अभिक्रिया के लिए निकालना चाहता हूँ तो आर एफ समानुपाती का चिन्ह हटा दूँ, के वन लगा दूँ सीधा, या फिर नहीं हटाऊँ, ये लो जी नहीं हटाया, एल एम ए लगाया, और यहाँ से क्रियाकारक अभिक्रिया के लिए कितना है यहाँ पे एन एच थ्री है, तो एन एच थ्री लिख दिया, और उसकी पावर कितना, उसके मोल कितने हैं, दो हैं। अच्छा समानुपाती का चिन्ह हटाया, बराबर लगाया, के वन आएगा, समानुपाती स्थिरांक एन एस थ्री की पावर कितना आ जाएगा यहाँ पे, टू आ जाएगा। क्या इतनी बात क्लियर है क्या सभी को? अच्छा, अब आप एक बात मुझे यहाँ पे बताओ, आपको क्या निकालना है, अग्र अभिक्रिया के वेग नियतांक की इकाई मुझे ज्ञात करनी है। अग्र अभिक्रिया के वेग नियतांक की मैं बात करूं तो अग्र अभिक्रिया का वेग नियतांक क्या है, के वन है, ठीक है। तो के वन की मुझे इकाई ज्ञात करनी है, तो के वन की इकाई क्या बनेगी, तो आप बोलेंगे सर के वन की यदि मैं वैल्यू निकालता हूँ, आप वैल्यू निकाल लो, उसके बाद में इकाई बाद में निकाल लेंगे। तो आर एफ और ये यहाँ पे एन एस थ्री का पावर टू। अच्छा, ये आपको पता है क्या कि आ, मैंने पिछली बार जब आपको सक्रिय द्रव्यमान की इकाई निकालना बताया था तो क्या बताया था, याद आ रही होगी, मोल पर लीटर। सक्रिय द्रव्यमान को यदि हम यूनिट लिखते हैं सक्रिय द्रव्यमान की, तो क्या बताया था, तो याद आ रहा होगा मोल पर लीटर, ऐसा ही कुछ बताया था। और फिर मैंने वहाँ पे बोला भी था कि जो सक्रिय द्रव्यमान होता है उसको सांद्रता भी बोला जाता है, है ना, क्योंकि सांद्रता की भी यही होती है। तो अच्छा, आर एफ की क्या होती है, बोलो भाई, आर एफ की क्या होती है? आर एफ बोले तो वेग की हम बात करते हैं तो क्या होता है, mole litre inverse second inverse. क्यों? क्योंकि सर वेग बराबर होता है सांद्रता बटा समय। सांद्रता क्या होती है, तो आप बोलेंगे सांद्रता जो होती है वो होती है मोल पर लीटर, तो लीटर इनवर्स और सेकंड इनवर्स ऊपर आएगा। क्लियर है? अच्छा, नीचे कितना लिखा हुआ है, तो आप बोलेंगे सर यहाँ पे आ, मोल पर लीटर होगी इसकी, मोल लीटर इनवर्स कर दूं और उसकी पावर कितनी, दो। अच्छा, अब इसी कहानी को मैं आगे बढ़ाना चाहूँ तो के वन बराबर के वन की इकाई, सिर्फ मुझे इकाई से मतलब है ना, तो यहाँ पे कितना लिखेंगे, तो आप बोलेंगे सर ऊपर तो लिख दो mole litre inverse second inverse, mole litre inverse second inverse. अच्छा, नीचे कितना लिखा हुआ है, तो आप बोलेंगे सर मोल का स्क्वायर हो रहा है, मोल का स्क्वायर हो रहा है और लीटर इनवर्स का भी स्क्वायर हो रहा है, तो ये माइनस की टू। क्लियर है? अच्छा, अभी इसको यदि बच्चों की तरह सोल्व करना चाहते हो तो आप देख लो यहाँ पे मोल, अच्छा सेकंड इनवर्स आया, अच्छा ऐसे एक मोल से एक मोल काट सकते हो आप, है ना, एक मोल से एक मोल काट सकते हो, तो कितना आ जाएगा, मोल ऊपर जाएगा, है ना, मोल इनवर्स। अच्छा, एक इनवर्स से एक इनवर्स कट गया, एक इनवर्स ऊपर गया तो क्या बचा यहाँ पे, लीटर बचा, और सेकंड इनवर्स यहाँ पे इस प्रकार से आ जाएगा। तो इकाई क्या आ जाएगी यहाँ पे, mole inverse litre second inverse, ठीक है, मोल। अच्छा, और जो यहाँ पे यदि इसको करने का तरीका रहेगा तो इनवर्स वाली बाद में लिख लो, litre mole inverse second inverse, यहाँ पे इसकी इकाई आ जाएगी। एक बार देख लो क्या समझ में आ रही है, क्या बात है। कुछ भी नहीं किया मैंने, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे फॉरवर्ड रिएक्शन को लिया है। फॉरवर्ड रिएक्शन के बाद में हमने क्या किया, के वन को जो था ना मुझे, क्योंकि यहाँ पे अग्र अभिक्रिया के वेग नियतांक की इकाई चाहिए, और अग्र अभिक्रिया का वेग नियतांक क्या है, तो आप बोलेंगे सर के वन है, और के वन की कैसे निकलेगी, तो आप बोलेंगे सर के वन इसलिए निकलेगा आर एफ में यदि आप एन एस थ्री की पावर दो से भाग दोगे, और एन एस थ्री ये क्या है, सक्रिय द्रव्यमान तो ना ब्रैकेट में लिखा रहता है तो, और इसकी इकाई क्या होती है, तो आप बोलेंगे सर मोल पर लीटर। कैसे याद है, बोलो भाई, अरे बोलो कैसे याद है सर, आपने बोला है पहले कि सर सांद्रता की, सांद्रता ही बोलते हैं इसको, इसकी मोल पर लीटर होती है, तो इसलिए मोल पर लीटर लिख दिया। और मोल पर लीटर का मतलब क्या हो गया, मोल लीटर इनवर्स। ऐसा समझो, कभी मोल पर लीटर लिखा हो ना, मोल पर लीटर, तो इसका मतलब क्या होता है, मोल और लीटर इनवर्स, ये होता है। और जो वेग होता है, ये रेट जो होती थी वेग ही तो होती थी ना, और वेग की इकाई मैंने कैसे निकाली थी, वेग बराबर होता है सांद्रता बटा समय। सांद्रता की क्या होती है मोल पर लीटर, तो मोल पर लीटर तो ये हो गया और सेकंड इनवर्स ऊपर आ गया, ठीक है, सेकंड ऊपर आ गया, सेकंड इनवर्स बन गया वहाँ पे, ठीक है। तो उसकी क्या हो जाएगी मोल लीटर इनवर्स और सेकंड इनवर्स, ठीक है। क्या इतनी बात समझ में आ गई क्या? तो के वन बराबर कितना आ गया यहाँ पे, ये आ गया। इतना ही करना था, बोलो सही है। अगला क्वेश्चन करना चाहोगे? देखो भाई अभिक्रिया दी हुई है A plus B gives you C plus D. इसके लिए मुझे क्या करना है, के सी का मान दिया हुआ है दस की घात माइनस बारह हो तथा के टू का मान इतना दिया हुआ है, तो अग्र अभिक्रिया के लिए वेग नियतांक मुझे ज्ञात करना है। सिंपल है यार, है ना। <clears throat> जैसे स्टार्टिंग करेंगे कैसे, A plus B C plus D. अच्छा यदि मुझे यहाँ पे आर एफ यदि देखना है तो आर एफ बराबर क्या होगा, तो आप बोलेंगे सर के वन ए और बी। अच्छा आर बी में देखना चाहूँ तो क्या आएगा, के टू सी और डी। अच्छा आगे देखो, अब के सी की मैं बात करता हूँ तो के सी कैसे निकालता हूँ, तो आप बोलेंगे sir K one upon K two, यही होता है K one upon K two, क्योंकि यहाँ पे आर एफ बराबर आर बी यदि मैं कर देता हूँ साम्यावस्था पे तो के वन अपॉन के टू बराबर के सी के सी रहेगा, वो क्या हो जाएगा दायां बटा। अच्छा ये इस स्टेप को नहीं भी लिखना चाहो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको तो सीधा के सी आता है निकालना, दायां बटे बायां, दायां बटे बायां, तो दायां कितना दिया हुआ है, सी दिया हुआ है और डी दिया हुआ है और यहाँ पे ए दिया हुआ है और बी दिया हुआ है, ठीक है। अब देख लो यहाँ पे किस किस की वैल्यू दी हुई है, तो आप देखेंगे यहाँ पे कि सर के सी का मान तो कितना दे रखा है, दस की घात माइनस बारह दिया हुआ है, है ना। अच्छा के सी का मान कितना दिया हुआ है, दस की घात माइनस बारह दिया हुआ है, और के टू का मान कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है। अच्छा वैसे यदि आप ये वाली चीज़ नहीं भी करो ना तब भी कोई मतलब नहीं है ना, बाकी समझाने के लिए मैंने बता दिया, बाकी सीधा रिलेशन तो आपको पता ही है के सी बराबर K one upon K two. Question तो वैसे इतना ही है, बाकी इसको समझ लेना कि ये आया कहाँ से था, है ना। तो देखो भाई के के सी की वैल्यू कितनी दे रखी है, के सी की वैल्यू कितनी दे रखी है, तो बोलेंगे दस की घात माइनस बारह, दस की घात माइनस बारह। अच्छा के वन किसको माना था, अग्र अभिक्रिया वाला, देखो के वन किसको माना था, अग्र अभिक्रिया फॉरवर्ड वाला, तो अग्र अभिक्रिया का दे रखा है क्या, नहीं के टू का दे रखा है, और अग्र अभिक्रिया का मुझे निकालना है। के टू का कितना दे रखा है, दस की घात माइनस चार, दस की घात माइनस चार, और के वन मुझे निकालना है। अच्छा के वन निकालोगे तो क्या होगा, दस की घात माइनस बारह गुणा दस की घात माइनस चार, तो कितना हो जाएगा, दस की घात माइनस का सोलह, ठीक है। और यही इस सवाल का आंसर आ जाएगा, के वन का आंसर दस की घात माइनस सोलह। क्लियर है इतनी बात, बोलो सही है माहौल, हाँ आ रही है तुम्हें बातें समझ में, या फिर ऐसे ही देख रहे हो, नहीं ना? तो फिर अगला क्वेश्चन करो। ए प्लस बी दिया हुआ है, सी प्लस डी, ठीक है, के लिए पश्च अभिक्रिया के वेग नियतांक की मुझे इकाई निकालनी है। अच्छा पश्च अभिक्रिया के लिए देखो भाई <coughs> कैसे निकालेंगे, A plus B gives you C plus D, पश्च अभिक्रिया के लिए यानी कि अभिक्रिया उधर से लेनी है मुझे, आर बी, ठीक है, प्रोपोर्शनल का साइन हटा रहा हूँ, के टू लगा रहा हूँ सीधा, है ना, कितना रहेगा सी और डी। अच्छा पश्च अभिक्रिया का वेग नियतांक क्या है यहाँ पे, के टू है, वो के टू बराबर कितना आ जाएगा, तो आप बोलेंगे sir R B upon सी और डी। सर ये क्या वही निकल के आएगा क्या, बोलो भाई। अब देखना यहाँ पे आर बी की हम बात करते हैं तो ये कितना होता है, mole litre inverse second inverse, और इसका कितना आएगा तो आप बोलेंगे सर ये क्या है, अकेला यदि हम बात करते हैं इसकी सी की तो मोल पर लीटर, और ये भी कितना होगा मोल पर लीटर। अब इसको समझो बातों को, मोल से तो मोल खत्म हो गया, लीटर इनवर्स से लीटर इनवर्स से खत्म हो गया, ठीक है। अच्छा आप यहाँ पे एक बात देख पा रहे होंगे कि सर लीटर ऊपर जाएगा तो लीटर बन गया, मोल ऊपर गया तो मोल इनवर्स बन गया, और सेकंड इनवर्स वैसा का वैसा, और ये आ जाएगी इसकी इकाई जो कि कितना हो जाएगा यहाँ पे litre mole inverse second inverse. इस सवाल का आंसर कैलकुलेशन देख लेना, ठीक है, वैसे सही है, mole litre inverse second inverse, mole litre inverse, यहाँ पे देख लो, इससे भी समझ लो। फास्ट कर रहे हैं क्या, नहीं कर रहे, मोल से मोल कर गया, लीटर इनवर्स से लीटर इनवर्स कर गया, ठीक है, मोल ऊपर गया है ना, मोल ऊपर गया किसमें, इनवर्स में, सेकंड इनवर्स में ही सही, लीटर ऊपर ही आएगा यहाँ पे, लीटर नीचे इनवर्स में है, है ना, ऐसे याद रखा करो, यदि नीचे इनवर्स में है ना तो ऊपर जाकर किसमें हो जाता है, ये प्लस वन में हो जाता है, ऊपर यदि इनवर्स में ना तो नीचे जाकर कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है, माहौल सही है, है ना। तो तीन चार क्वेश्चन कर लिए, एक और करना चाहेंगे, एक और देख लो। अब देखो यहाँ पे अभी तक तो हम केसी की बात कर रहे थे, अब बात करते हैं यहाँ पे केपी की। केपी की गणना हम कैसे करेंगे, ठीक है, उसके पहले एक काम करो, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जितने भी क्वेश्चन मैंने ये कराए हैं, उसके बाद में केपी को देखेंगे। देख लो भाई, ये जो क्वेश्चन है उन सबको आप एक बार देख लो, स्क्रीनशॉट लो, ठीक है भाई। कहानी समझ में आ गई, बढ़िया आ गई। चलो जी, केसी की गणना कर लें, केपी की गणना कर लेते हैं, है ना। केसी पूरा समझ में आ गया ना, है ना, चार पांच क्वेश्चन मैंने करा दिए तो आराम से आपको समझ में आ जाएगा, और खुद लिख लिख के करो यार, है ना, तब जाकर के थोड़ा मजा आएगा, फील आएगा, ठीक है। चलो जी, अब बात करते हैं यहाँ पे केसी, केपी की हम बात कर रहे हैं। केपी की यदि बात करें तो पी से मतलब समझो प्रेशर, प्रेशर कौन सा, आंशिक दाब, ठीक है। तो ध्यान रखना, निश्चित ताप पर गैसीय अवस्था में, इस वर्ड पे ध्यान देना, गैसीय अवस्था में पदार्थ का आंशिक दाब सक्रिय द्रव्यमान के समानुपाती रहेगा। यानी कि निश्चित ताप की हम बात करें, गैसीय अवस्था की बात करें, तो यहाँ पे पदार्थ का जो आंशिक दाब है यानी कि P जो रहेगा उसके सक्रिय द्रव्यमान के समानुपाती रहेगा, ये हम बात करेंगे और ये निकल के आएगी, मैं आपको बताऊंगा कैसे। अच्छा, गैसीय अवस्था की बात कर रहे हैं तो गैसीय अवस्था में आपने एक नियम जाना था, PV is equal to N R T, बोलो जाना था नहीं जाना था, ठीक है नहीं, है ना। तो यदि मैं यहाँ से P की वैल्यू निकालना चाहूँ और इसको यहाँ पे N के नीचे भेज देता हूँ V को, तो ये कितना हो जाएगा, N upon V R T, ठीक है। तो आप मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे बात यदि समझ में आती है तो टेम्परेचर कांस्टेंट है, आर कांस्टेंट है, ये वाली चीज़ बची, ठीक है। इसको मैं बोल दूंगा यहाँ पे क्या भैया अलग से ही कि ये सक्रिय द्रव्यमान हो जाएगा और यहाँ पे आर टी, क्लियर है। यानी कि जो P सीधा समानुपाती हो जाएगा यहाँ पे किसके, बॉक्स के, और बॉक्स में क्या पड़ा हुआ है तो आप बोलेंगे सक्रिय द्रव्यमान पड़ा हुआ है वहाँ पे, ठीक है। और सक्रिय द्रव्यमान पता होगा ना यार, एक्टिव मास, देखो भाई एक्टिव मास पढ़ाया था सेकंड क्लास में, याद हो तो, नंबर ऑफ मोल पर आयतन या पर वॉल्यूम, यही तो था। देखो भाई एन बटा वी क्या था, तो आप बोलेंगे सक्रिय द्रव्यमान था, और सक्रिय द्रव्यमान कैसे लिखते हैं, ब्रैकेट से लिखते हैं, ठीक है। तो देखो भाई इतनी बात समझ में आ गई, यानी कि प्रेशर जो रहेगा वो समानुपाती होगा इसके भैया सक्रिय द्रव्यमान के। क्लियर है। चलो जी, एक और बात ध्यान रखनी है आपको कि जो आंशिक दाब होता है, यानी कि जो आंशिक दाब होगा उसका फॉर्मूला देख लेना। आंशिक दाब होता है मोल फ्रैक्शन के, यानी कि मोल भिन्न को यदि मैं गुणा कर देता हूं कुल दाब से तो क्या आ जाता है मेरा आंशिक दाब आ जाता है। और आप बोलेंगे सर मोल भिन्न क्या होता है, मोल भिन्न देखो स्वयं के मोल, स्वयं के मोल बटा कुल मोल। जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँ यहाँ पे, यदि मान लीजिए ए के एन वन मोल है, बी के एन टू मोल है, यदि मैं यहाँ पे ए का मोल फ्रैक्शन निकालना चाहता हूँ, एक से रिप्रेजेंट करूंगा, तो स्वयं के मोल कितने हैं, एन वन है, टोटल कितने हैं, N one plus N two है। अच्छा, यदि मैं बात करता हूँ एक्स बी, बी के निकालना है मुझे फ्रैक्शन, ठीक है, तो N B upon N two upon N one plus N two, ठीक है। और ये ध्यान रखना है कि X A plus X B जो होता है वो किसके बराबर आता है, एक के बराबर आता है। ये भी बात हमें ध्यान रखनी है। क्लियर है, बढ़े आगे। अच्छा जी, अब बात करते हैं यहाँ पे समांगी उत्क्रमणीय अभिक्रिया के बारे में, ठीक है। मान लो समांगी कोई उत्क्रमणीय अभिक्रिया दी हुई है, उसके लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पे इसको हटा दो, समांगी उत्क्रमणीय अभिक्रिया दी हुई है ये वाली, उसके लिए मुझे क्या करना है यहाँ पे, उसके लिए मुझे यहाँ पे केपी की गणना करनी है। अभिक्रिया दे दी आपको N one A plus N two B gives you M one C plus M two C M two D. अच्छा, एल एम ए लगाओगे, एल एम ए लगाओगे तो सीधा मतलब ये हो गया सर के, के सी यदि हम लगाते हैं, है ना, के सी यदि हम लगाते हैं तो हम क्या करते हैं, सी की पावर एम वन, इधर देख लो, के सी यदि मैं लगाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, सी की पावर एम वन, डी की पावर एम टू, ए की पावर एन वन, बी की पावर एन टू, ठीक है। अच्छा, यदि मुझे यहाँ पे के पी निकालना रहेगा तो मुझे कुछ नहीं करना ज़्यादा, ठीक है। जहाँ पे आप देखो ना, जो आंशिक दाब था वो किसके समानुपाती था, सक्रिय द्रव्यमान के था, ठीक है। तो सक्रिय द्रव्यमान की जगह यदि मैं आंशिक दाब यदि रख देता हूँ पी किसका, सी का, और उसकी पावर कितना, एम वन, तो कितना मजा आ जाएगा। क्यों, इधर देखो ये वाली बात बताई थी, ठीक है, और यहाँ पे डी और यहाँ पे लिख दिया एम टू, नीचे P A N one, P B N two, कितना सही हो गया है ना, यहाँ से हमारी ये वाली बात बन गई। तो के पी बराबर कितना, पी सी की पावर एम वन, ठीक है, गुणा पी डी की पावर, जहाँ पे मतलब ये दिया हुआ ना सी और डी दिया हुआ है, ए और बी दिया हुआ सक्रिय द्रव्यमान, उसकी जगह आप तो प्रेशर रख दो, है ना, उससे ज़्यादा कुछ भी चेंजेस नहीं करने के सी और के पी में। क्लियर है इतनी बात, सिर्फ इतना ही है। मैंने आपको बोला ही था पहले कि यार यदि आपको के सी समझ में आ गया तो आपको के पी का भी अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आपने जब यहाँ पे के सी में जो आपने ये किया था तो आपको के पी में ये करना है, ठीक है। एम वन वही है, एम टू वही है, एन वन वही है, एन टू यही है, बस ये सक्रिय द्रव्यमान है ना उसकी जगह मैंने प्रेशर लिख दिया, यहाँ पे कुछ भी नहीं किया, यानी कि जो यहाँ पे डब्बा है ना उसकी जगह मैंने पी लिख दिया, और यहाँ पे जो भी है सी है तो यहाँ पे सी, यहाँ पे डी है तो यहाँ पे डी, बस उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं किया। क्लियर है इतनी बात। तो के पी और के सी गणना हम ऐसे ही करेंगे और अगले तीन चार पाँच क्लास तक हम यही गणना करते रहेंगे अलग अलग अभिक्रियाओं के लिए, ठीक है। अगली क्लासेस में आपको डेल एन की वैल्यू भी निकालना सिखाऊंगा, तो बने रहो अच्छे तरीके से, पढ़ते रहो, साम्यावस्था झट से खत्म कर देंगे, ठीक है। और बढ़िया पूरा समझा करके पीछे के न्यूमेरिकल्स भी मैं साथ में ले लूँगा। क्लियर है बात, बोलो भाई, सही है। तो मिलता है अगली क्लास में, धन्यवाद।